हेलो एल वेलकम फ्रेंड, कैसे आप सब? आई होप अच्छे होंगे। मैं हूँ आपकी दोस्त नेहा सिंह, हाजिर हूँ आज की वीडियो लेकर के। उम्मीद करती हूँ आज की टिप आपको बहुत पसंद आएगी, क्योंकि छोटी छोटी सी टिप है जो आपकी ज़िंदगी को आसान बना देती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं फ़र्स्ट टिप को। क्या होता है ना, जब हम इस तरीके की हैवी एम्ब्रॉयडरी वाली साड़ी पहनते हैं तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है। जैसे कि अभी मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे करके दिखा रही हूँ, जैसे कि ये हम लोग प्लीट्स लगाते हैं जब, तो यहाँ पर क्या होता है ना, जब हम सेफ्टीपिन का इस्तेमाल करते हैं तो सेफ्टीपिन बिल्कुल से यहाँ पर लगती नहीं है। अगर हम सेफ्टीपिन नहीं लगाएंगे तो हमारी साड़ी के जो प्लीट्स है वो खुल जाएंगी और हमारी साड़ी देखने में भद्दी लगेगी। अब इतनी बड़ी सी मैं सेफ्टीपिन लगा रही हूँ फिर भी ये नहीं घुस रही, क्योंकि इतनी मोटी हो जाती साड़ी ना कि आप कितनी भी अच्छी सेफ्टीपिन ले आए नहीं लगती, क्योंकि इनकी जो नोक होती है ना वो बहुत ज़्यादा शार्प नहीं होती है। तो हम क्या करें जिससे कि इसकी जो नोक है वो शार्प हो जाए और हम आसानी से इसको लगा पाएँ। तो चलिए अब हम आपको दिखाते हैं इसको लगाने का तरीका और चुटकियों में मुश्किल को हल करने का तरीका। तो सभी के घर में इस तरीके की स्टील वाली स्टेनर जो होती है मिल जाती है। अब क्या करना है, सेफ्टीपिन को लेना है और इस तरीके से लगभग आठ से दस बार आप इसको इस तरीके से करेंगे ना तो इसकी जो नोक है बहुत जल्दी शार्प हो जाएगी और बहुत ही आसानी से आप इसको यूज कर पाएंगे। और इससे हमारे दो फ़ायदे होंगे, हमारे स्टेनर में अगर कोई चीज़ फंसा होगा ना तो वो भी साफ़ हो जाएगा और हमारी सेफ्टीपिन भी साफ़ हो जाएगी। ये देखिए, चलिए अब आपको वही सेफ्टीपिन हमने हाथ में लिया है, देख सकते हैं, और अब हम लगाकर आपको दिखाते हैं। देखिए बहुत ही आसानी से ये चुभ जाएगी, बहुत ही आसानी से लग जाएगी, ये देख सकते हैं, है ना कमाल का आइडिया, कितनी आसानी से लग गई। जबकि ना मैंने प्लीट्स को हटाया है ना मैंने सेफ्टीपिन को चेंज किया। आपके सामने सेफ्टीपिन हाथ में लिए थे और आपके सामने स्टेनर में मैंने इसको मतलब इसके अंदर डाला और निकाला है। बस इस तरीके से कर दीजिए, कितनी भी कुंद हो इसका ना नोक आप बहुत जल्दी शार्प कर पाओगे और आसानी से साड़ी पहन पाओगे। तो कैसी लगी मेरी टिप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर करिएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। आपने डियो तो बहुत बार यूज किया होगा, लेकिन क्या कभी आपने डियो को अपने चश्मे पर इस्तेमाल किया है? नहीं किया है तो आज मैं आपको करके दिखाती हूँ और उसके बाद में इसका फ़ायदा भी बताती हूँ। कोई सा भी डियो ले लीजिए जो भी आपके घर में यूज करते हैं, कोई भी ये नहीं है कि इस कंपनी का लेना है या ये लेना है, कोई भी डियो ले लीजिए और इस तरीके से इस पर स्प्रे करिए। अब चलिए उठाते हैं, जो चश्मे वाला क्लॉथ होता है ना उसी को लेना है और इसको पोंछ देना है। ये देख सकते हैं बहुत ही कमाल का रिजल्ट मिलता है। अगर इसमें स्क्रैचेस आ गए हैं और ये गंदा रहता, साफ़ नहीं हो रहा है, तो आप बहुत ही आसानी से इसके स्क्रैचेस मिटा सकते हैं, क्योंकि जब भी हम चश्मे को यूज करते हैं उठाकर रखते हैं और थोड़े दिन बाद फिर ये इस तरीके की प्रॉब्लम करता है। अब हम फिर उठाएंगे और दूसरी तरफ भी इसी तरीके से स्प्रे करेंगे।
और इस तरफ़ को भी हमें इसी तरीके से स्प्रे करना है और उसके बाद में उठा करके इसको इस तरीके से फिर से पोंछ देना है। अब आप देख सकते हैं मेरा चश्मा एकदम से क्लियर हो गया है, बिल्कुल नए की तरह। तो अब बार बार चश्मे को ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, बनवाने की ज़रूरत नहीं है। जब भी आपको लग रहा है कि इसमें बहुत ज़्यादा स्क्रैचेज आ गए हैं, बहुत ही गंदा रहना है और साफ़ नहीं हो रहा है तो बस डियो उठाइए और इस तरीके से इसको क्लीन कर लीजिए। आपके सामने रिज़ल्ट है, आप देख सकते हैं चश्मा हमारा कितना साफ़ हो गया एकदम नए की तरह। जो भी स्क्रैचेस थे सारे के सारे इसमें मिट गए हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अगर आप नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलिएगा। चलिए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ़। नेक्स्ट भी हमने यहाँ पर लिया है ये इस तरीके के स्वीट के जो डिब्बे आते हैं उसको, और इसका मैं ऐसा इस्तेमाल करने वाली हूँ ना जिससे कि हमारे बहुत सारे पैसे बचेंगे, क्योंकि मैं आज इसका बनाऊँगी एक बहुत ही बढ़िया सा ऑर्गेनाइज़र जो हमारे किचन में हमारे बहुत सारी जगह पर काम आएगा। तो चलिए यहाँ पर करते हैं होल, तो ये आराम से हो जाता है। यहाँ पर किसी चीज़ को गर्म करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो मैंने कैंची की हेल्प से यहाँ पर देखिए छोटे छोटे से होल कर लिए हैं। इसी तरीके से हम दोनों में होल कर लेंगे। ये देखिए, बस फटाफट से इस तरीके से आप होल कर लीजिए। बहुत ही जल्दी से दो मिनट में ये ऑर्गेनाइज़र बन कर के रेडी हो जाएगा और इसे आप यूज करेंगे सालों के साथ। अब हमें लेना है यहाँ पर डोरी। तो डोरी को मैंने यहाँ पर नाप ले लिया है कि मुझे कितना चाहिए, उसी के हिसाब से मैं कट कर लूँगी, क्योंकि ये मैं दो पार्ट में डिवाइड करूँगी, इसलिए मुझे डोरी का बराबर का हिस्सा चाहिए। ये देखिए, अब यहाँ पे लगाते हैं नॉट, और नॉट को थोड़ा सा मज़बूत लगाते हैं जिससे कि होल से निकलने ना पाए। ये देखिए, तो ये देखिए मेरी नॉट लग गई। अब चलिए इसको इसके अंदर डालते हैं। तो बस मैंने यहाँ पर होल के पास रखा है और कैंची की हेल्प से इसको इस पर प्रेस कर दूँगी, जिससे ये बड़ी आसानी से अंदर चला जाएगा। तो होल बहुत ही छोटा था एक, तो इसको थोड़ा सा हम बड़ा करेंगे, उसके बाद में इसमें डालेंगे, क्योंकि अगर छोटा होल होगा तो आपको दोबारा से इसमें जैसे मैंने किया है ऐसे आपको भी डालने की ज़रूरत पड़ जाएगी। बहुत ही बढ़िया तरीके से देखिए है। अब हमें दूसरी तरफ को भी इसी तरीके से डालना है। अब दूसरी तरफ को भी मैं इसी तरीके से कर लूँगी, डाल लूँगी। तो अगर होल छोटा है तो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करूँगी जिससे कि आसानी से आ जाए, और बस उसी मेथड से मैं फिर से इसको डाल दूँगी। ये देख लीजिए ऐसे।
तो ये हिस्सा हमारा बन करके हो गया रेडी। तो हमें इसको बराबर से देख लेना है कितना चाहिए, उसी के हिसाब से हमें इसको लगाना है। और फिर हमें नीचे की तरफ भी एक नॉट लगानी है और ऊपर की तरफ भी लगानी है। तो मैंने कुछ इस तरीके से इसको बनाया, पहले इस तरीके से डाला और फिर इसमें नॉट लगा करके ऐसे कर दी, इस तरीके से फिर दूसरा लगा दिया। अब इससे क्या हुआ ना, हमारा ये दो कलर में तो हो गया, एक कलर में तो नहीं हुआ क्योंकि मेरे पास थोड़ा सा, लेकिन अब हम इसको कैसे यूज कर रहे हैं ये देख सकते हैं आप। तो यहाँ पर देखिए मैंने किचन में कितना सुंदर सा एक स्टोरेज बना दिया है। अब इसमें छोटे-छोटे से जो हमारे कंटेनर है बहुत ही आसानी से आ जाएंगे। इसे आप अपने किचन में भी यूज कर सकते हैं और आप इसे अपने ड्रेसिंग एरिया में भी यूज कर सकते हैं, वॉशरूम में भी यूज कर सकते हैं। तो ये हमारा मल्टीपर्पज़ एक ऑर्गेनाइजर बन करके रेडी हुआ। आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। अब जब भी हम दूध रखते हैं खोलने के लिए तो कुछ ये होता है, ज़रा सा नज़र नहीं हटी कि ये प्रॉब्लम हमारी क्रिएट हो जाती है, दूध सारा फैल जाता है। और जहाँ पर भी दूध रखते हैं गैस गंदी होती है। इधर देखिए अभी मैंने चाय बनाया था तो यहाँ पर चाय फैल गई थी। तो इस तरीके से सुबह के समय जब इतनी ज़्यादा भाग दौड़ होती है तो गिरता है, फैलता है और हमारा जो दस मिनट का काम होता है वो एक घंटे में ख़त्म होता है। तो इस प्रॉब्लम से हम कैसे, जिससे कि हमारी गैस स्टोव हमेशा क्लीन रहे और हमें ज़्यादा मेहनत भी ना करनी पड़ी। तो मैं बहुत ही सरल सा तरीका अपनाती हूँ। ये तो मैंने आपको दिखाने के लिए अपने गैस स्टोव पे सारा दूध वगैरह गिराया था, जिससे कि आप लोगों को फील हो कि वाकई में ऐसा होता है। लेकिन मैं हमेशा इस तरीके से क्लीन रखती हूँ। तो मैं यहाँ पर लेती हूँ थोड़ा सा सिल्वर फॉइल। आप सभी के घर में ज़रूर इस तरीके से सिल्वर फॉइल पड़ा होता है और उसको आप इस तरीके से यूज करिए जैसे मैं कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पर एक मेजरमेंट ले रही हूँ जिससे कि जो बर्नर का हमारा हिस्सा है, जितना गैस स्टोव का हिस्सा है, मैं उस पर इस तरीके से कट कर सकूँ। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से बन गया और मैंने यहाँ पर कट कर लिया और उसके बाद में मैं इस तरीके से इसको लगा देती हूँ। ये मेरा जो मैं लगाती हूँ इसको प्लेट बना करके, ये मेरा कम से कम पाँच से छः दिन चल जाता है और गंदा नहीं होता है, फटता भी नहीं है। बस जब भी इस पर कोई चीज़ गिर जाती है तो मैं उठाती हूँ और इसको उठा करके फेंक देती हूँ। तो ये बहुत ही कमाल का आइडिया, इसको ट्राई करके आप भी ज़रूर देखिएगा। तो मैं आपको चलिए यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे दिखा देती हूँ। देखिए देखने में भी बहुत अच्छा लगता है, ऐसा नहीं है कि आपको देखने में बुरा लगेगा, तो देखने में भी अच्छा लगता है। और इस पर अगर कुछ भी गिर जाता है ना तो हम आसानी से उठा करके इसको फेंक सकते हैं, जैसे मैंने पानी गिराया। देखिए अब समझ लीजिए कि दूध गिर गया है तो हमें क्या करना है, इसको उठाना है और इस तरीके से इसको फेंक देना है। देखिए हमारी गैस स्टोव एकदम साफ़ सुथरी है। अगर आप ज़्यादा गिर गया है तो इसको उठा करके फेंक दीजिए और दूसरा कट करके लगा लीजिए। तो है ना कमाल का आइडिया। उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर भी ज़रूर करिएगा।
और इस तरीके की छोटी छोटी प्रॉब्लम से आप भी निजात पा जाएँगी अगर हमारी ये बताई हुई टिप अपनाएँगी। तो चलिए फ्रेंड, अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप में मैंने यहाँ पर लिया है ये क्लिप। ये हेयर क्लिप जो है सभी के घर में आसानी से मिल जाती है और लगभग सभी लोग इसे यूज करते हैं। लेकिन जब ये थोड़ा सा फैल जाती है, मतलब ये ढीली हो जाती है, तो हमारे लिए बेकार हो जाती है और हम इसको क्या करते हैं, उठा करके फेंक देते हैं। लेकिन इसको आज के बाद मत मत फेंकिएगा, क्योंकि आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं अपने क्लॉथ में। अगर आपकी क्लॉथ क्लिप कम पड़ गई है या नहीं है आपके पास, तो आजकल कुछ इस तरीके से कपड़े सिमट जा रहे हैं। जैसे हवा तेज चलती है, कपड़े गिरते हैं, सिमटते हैं, जिससे हमें बा-, कई बार बहुत ज़्यादा प्रेस करनी पड़ती है, तब जा कर के इनकी सिलवटें जाती हैं। तो इस तरीके की जो से आपके पास में हेयर पिन है उनको लगा दीजिए। और ऐसा लगाने से क्या होगा ना कि ये बिल्कुल से सिमटेंगी नहीं और जैसे आपने इसको टांगा है वैसे टंगी रहेंगी और कितनी भी हवा चले नीचे भी नहीं गिरेंगी। तो है ना, बहुत ही कमाल का आइडिया। चलिए दूसरी वाली भी मैं लगा करके दिखा देती हूँ। और ये देखिए, आपका इससे कोई नुकसान नहीं है, बेकार जिसे आप फेंकने जा रहे थे उसे आप इस तरीके से यूज करेंगे। तो पैसे खर्च करना है, चीज़ें लानी है, उसके बजाय अगर घर में पड़ी हुई बेकार चीज़ जिसे हम फेंकने जा रहे हैं उसका इस्तेमाल कर लें तो कोई बुराई नहीं है। तो मैं तो ये सोचती हूँ कि जितने पैसे बचेंगे उतने ही अच्छा है। तो है ना, देखिए कितना कमाल का आइडिया, कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो का आज मैं यहीं पेंट करूँगी, मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। आज की वीडियो में आपको कौन सी टिप सबसे बेस्ट लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं कल, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.